प्रदूषण की रियल टाइम इंफॉर्मेशन के लिए आज ही Skymet AQI app download करें और अपनों की सेहत का रखें ख्याल।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Skymet Weather, मैं हूं महेश पलावत। यह है देश भर का मौसम पूर्वानुमान। तो वेदर सिस्टम अभी भी काफ़ी ज़्यादा सशक्त बने हुए हैं। एक लो प्रेशर एरिया है जो आप देख सकते हैं झारखंड और छत्तीसगढ़ के आसपास देखा जा सकता है और चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र अभी भी राजस्थान के ऊपर बना हुआ है। एक ट्रफ रेखा है जो उत्तर से लेकर के दक्षिण तक आ रही है, यानी कि पंजाब हरियाणा होते हुए इस चक्रवाती हवाओं के क्षेत्र से होते हुए गुजरात और पश्चिमी तट पर भी देखी जा सकती है। तो पिछले 24 घंटों में हमने देखा कि राजस्थान के कई जिलों में जो सूखा प्रभावित जिले थे, खास करके उन इलाकों में पिछले कुछ दिनों से बारिश की गतिविधियां बढ़ी हैं। खास करके अगर देखा जाए सिरोही, पाली, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, इन इलाकों में बारिश की गतिविधियां हो रही हैं और उसी तरह से चुरू, पिलानी, बीकानेर, इन इलाकों में भी काफ़ी अच्छी बारिश देखने को मिली है काफ़ी दिनों के बाद। तो इन इलाकों में अब बारिश की गतिविधियां जारी रह सकती हैं। और जो राजस्थान के कई इलाके हैं जिसमें अगले दो दिनों के दौरान बारिश की गतिविधियां हमें उम्मीद है कि जारी रहेंगी और गुजरात में भी बारिश अगले दो चार दिनों तक रुक रुक कर होती रहेगी। हालांकि एक ही जैसी लगातार मूसलाधार बारिश नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन मौसम इस इलाके का शुष्क नहीं रहेगा। बनासकांठा, सबरकांठा, महेसाना, इदार, पाटन, ये जो इलाके हैं इन इलाकों में बारिश नहीं हुई है। हालांकि सौराष्ट्र में काफ़ी अच्छी बारिश हुई है और उसके ऊपर जो, जो राजस्थान है उसके दक्षिणी जिलों में बहुत अच्छी बारिश हुई है। केवल यही इलाका अभी बारिश से, यानी कि इस इलाके को बारिश नहीं मिल पा रही है, लेकिन हमें उम्मीद है कि अगले दो तीन दिनों के दौरान इस इलाके में भी बारिश की गतिविधियां शुरू हो सकती हैं। और मुंबई में भी बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी हैं। अगले 24 घंटों तक बारिश हो सकती है मुंबई में। उसके बाद अगला स्पेल 25 सितंबर के आसपास एक बार फिर जो कोकण एंड गोवा और तटीय महाराष्ट्र है उस इलाके में बारिश बढ़ सकती है। और अगर हम बात करें विदर्भ की तो विदर्भ में काफ़ी अच्छी बारिश हुई है। आगे भी विदर्भ में बारिश की गतिविधियां अगले एक दो दिनों के दौरान जारी रहेंगी। और मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में ये जो लो प्रेशर एरिया है इसका असर देखने को मिलेगा और ट्रफ रेखा मध्य प्रदेश के ऊपर से जा रही है उसका भी असर देखने को मिलेगा। तो मध्य प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में बारिश की गतिविधियां अगले कुछ दिनों तक जारी रहेंगी। हालांकि मूसलाधार बारिश सब जगह नहीं होगी, लेकिन मॉडरेट शावर्स और एक दो इंटेंस स्पेल होने की संभावना इस इलाके में देर हो सकती है। यह हुई मध्य भारत की बात। अब उत्तर भारत की अगर बात करें तो दिल्ली एनसीआर में आज बारिश हो रही है, कई इलाकों में हुई है। गाजियाबाद में काफ़ी तेज बारिश होकर के निकली है और हरियाणा के कई जिलों में बारिश की गतिविधियां हैं। पंजाब में भी बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी हो रही हैं। तो आज और कल पंजाब और हरियाणा के साथ साथ जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश और दिल्ली एनसीआर इन इलाकों को बारिश काफ़ी अच्छी मिलेगी और उसी तरह से उत्तराखंड में भी बारिश की गतिविधियां अच्छी रहने की संभावना है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश इन इलाकों में भी हल्की से मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है।
अब बात करते हैं पूर्वी भारत की। तो पूर्वी भारत में ये जो साइक्लोनिक ये लो प्रेशर एरिया आप देख सकते हैं, तो इसके प्रभाव से गंगे पश्चिम बंगाल में और झारखंड में बारिश काफ़ी अच्छी हुई है। अब गंगे पश्चिम बंगाल के साथ साथ उत्तरी उड़ीसा, झारखंड और बिहार के कुछ हिस्सों के साथ साथ पूर्वी उत्तर प्रदेश में कल बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी होने की संभावना है। और ये जो लो प्रेशर एरिया और उत्तर पश्चिम दिशा में जब आगे बढ़ेगा तो बिहार के कुछ इलाकों के साथ साथ झारखंड, उत्तरी छत्तीसगढ़ और पूर्वी उत्तर प्रदेश में काफ़ी अच्छी बारिश होने की संभावना नजर आ रही है। प्रयागराज, वाराणसी, सोनभद्रा, जौनपुर, भदोही, ये जो इलाके हैं इन इलाकों में तेज बारिश या भारी बारिश होने की संभावना है। उसी तरह रायबरेली, फुर्सतगंज, इन इलाकों में भी मध्यम बारिश हो सकती है, एक दो अच्छे स्पेल भी देखने को मिल सकते हैं। उसी तरह पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी रहने वाली है। तो कुल मिलाकर के पूर्वी भारत में एक बार फिर मानसून सक्रिय हुआ है इस लो प्रेशर एरिया के कारण। लेकिन सब हिमालयन वेस्ट बंगाल, सिक्किम और पूर्वोत्तर राज्यों में बहुत ज़्यादा भारी बारिश की संभावना नहीं है। इन इलाकों में हल्की बारिश और एक दो मॉडरेट स्पेल ही देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं दक्षिण भारत की। तो दक्षिण भारत में चेन्नई में काफ़ी अच्छी बारिश हुई है और एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है जो लोअर लेवल पर बना हुआ था, जो तमिलनाडु के तट पर था। तो आज भी हमें उम्मीद है कि जो कोस्टल तमिलनाडु है उस इलाके में अच्छी बारिश होगी। कल से बारिश की गतिविधियां कम हो जाएंगी। और उसी तरह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भारी बारिश हुई है। अगले दो दिनों के दौरान कम से कम भारी बारिश उस इलाके में जारी रह सकती है। तेलंगाना में भी कई इलाकों में अच्छी बारिश हुई है। अभी भी अगले 24 घंटों के दौरान उस इलाके में बारिश तेज रहेगी, उसके बाद बारिश की में कमी आ जाएगी। आंतरिक कर्नाटका में रायलसीमा और केरल, इन सारे इलाकों में बारिश काफ़ी हल्की रहेगी। एक दो लाइट स्पेल के साथ हल्का फुल्का एक दो जगह पर मॉडरेट स्पेल हो सकता है। और कोंकण एंड गोवा के साथ साथ जो कोस्टल कर्नाटका है वहां पर भी हल्की से मध्यम बारिश ही देखने को मिलेगी। यानी कि कुल मिलाकर के जो साउथ पेनिनसुला है उसमें बहुत ज़्यादा तेज बारिश की संभावना नज़र नहीं आ रही है। लक्षद्वीप में बारिश नहीं हो रही है, ना के बराबर हो रही है, और आगे भी उस इलाके में बारिश की संभावना बहुत ही ज़्यादा कम नज़र आ रही है। तो कुल मिलाकर के मानसून जो है वो उत्तर भारत में, मध्य भारत में और इन इलाकों में सक्रिय बना रहेगा और उत्तर भारत में भी अगले 24 घंटों के दौरान अच्छी बारिश की संभावना हमें नजर आ रही है। Skymet Weather में अभी के लिए इतना ही।
मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।